Hello students, welcome to Quota Pulse by Unacademy तो यहाँ पर हम पढ़ने वाले हैं Relative Motion Part 2 Part 1 जिन लोगों ने नहीं देखा है वो लोग पहले Part 1 देखें, उसी के बाद बच्चे Part 2 को देखें पढ़िएगा आप और Part 1 में क्या-क्या Concepts हम लोगों ने पढ़े थे उसका एक छोड़ा सा Brief आपको दे देता हूँ ताकि एक Quick Revision हो जा है हमाना दो से तीन मिनिट में फिर हम Part 2 में बात करेंगे तो Part 1 में हमने यह समझा था बच्चे की Relative Motion Actually होता क्या है What is the meaning of Relative? Relative Word क्या होता है और Comparison में हमने यह बात सीखी थी जब दो चीजों में Comparison नहीं हो रहा होता है तो वो दोनों चीजें Actually Same होती है या फिर अगर हम इसको Motion के Terms में बात करें तो Motion के Terms में हम यह समझ में आता है कि अगर दो Bodies के बीच में आपको Relative Motion दिखाई नहीं दे रहा है तो इसका मतलब यह नहीं है कि दोनों Bodies चल नहीं रही है इसका मतलब यह होता है कि दोनों Bodies की Velocity आपके पास Same है ठीक है And इसके बाद हम लोगों ने यह समझा कि जो आपके पास Formula होता है VBA is equal to VB minus VA That is velocity of B with respect to A equal to VB minus VA जो आपने Formula पढ़ा था उसमें हम लोगों ने यह सीखा कि VB और VA जो आप इसमें Put करते हैं They should be from Same Frame of Reference ठीक है They should be from Same Frame of Reference तो Frame of Reference आपके पास Same होना चाहिए और जो VBA है equal to VB minus VA यह आपके पास Frame of Reference से independent आता है ठीक है क्यों आता है यह बात मैं आपको करने के लिए कहा था इसका छोटा सा logic है हमारे पास छोटा सा logic यह है कि आपके पास मैंने आपसे यह बात कहिए थी कि अगर हम दो bodies की position को मार्ट करें तो इन bodies के बीच में जो आपके पास position vector होता है जैसे माल लिए यह आपके पास A है और यह आपके पास B है तो this is position vector of B with respect to A equal to RB minus R actual में B का position vector with respect to A इस बात पर depend नहीं करता है कि आपने origin किसको माना actually नहीं depend करता है तो choice of origin पर यह बात depend नहीं करती है कि position vector of B with respect to A क्या है क्योंकि अगर आप इस बात तो समझेए कि A अगर B को देखना चाहता है तो क्या उसे इसी तरफ देखना पड़ेगा magnitude भी same है तो क्या यह vector आपके पास same है independent है इस चीज से की origin क्या है तो इसलिए जब इसका आप differentiation करते हैं कि इसकी जो आपके पास relative position change होगा वो भी frame of reference या नहीं करेगा ठीक है अच्छा एक question हम लोगों ने किया था आपने शाइद उस सीजमेंट नोट किया हो की नहीं किया हो last class हम लोगों रेक question क्या था train वाला अगर आपको याद हो कि एक आदमी है या हमारे पास एक boy है it is moving with velocity 10 i cap ठीक है एंड इसको जो train है वो appear होते हुए दिखाई देती है इस तरफ बाद समझेगा इसको दिख रही है किस तरफ दिख रही है train चलते हुए दिख रही है 10 by 3 j cap 10 by 3 j cap का मतलब हो गया it is appearing to him moving towards north ऐसा हमने सवाव में लिखा था ठीक है अगर मैं आपसे यहाँ पे बोलू कि क्या नहीं दिख रहा है train दिख रही है सिर्फ औस सिर्फ जो सवाल में क्या रखा है कि दिख रही है वो तो है जो नहीं दिख रही है उस पे ज़्यादा concentrate करना क्या नहीं दिख रहा है हमें नहीं दिख रहा है horizontal relative motion से vertical direction में दिख रहा है या north में दिख रहा है east में नहीं दिख रहा है तो यहाँ पर आपके पास आएगा 10 I cap प्लस 10 by 3 G cap यह train की velocity आपके पास आई थी, ground frame में actual velocity जो आपके पास आई थी तो जिन लोगों को यह question याद नहीं है आप अब पिछले question में जाके देखिए और इस observation के साथ इसको merge करके देखिए definitely आपको बहुत फायदा होगा ठीक है चलिए अब यहाँ पर यह तो हुई part 1 का छोटा सा revision अब हम बात करते हैं बच्चे यहाँ पर कि part 2 में हम लोग क्या करने वाले हैं तो basically part 2 में हम लोग बात करने वाले हैं इस चीज की कि जो आपने part 1 में relative velocity निकालना सीखा था अब हम यहाँ पर थोड़े से questions और करते हैं उसी को आए continue करते हैं और थोड़े बोड़े questions और करते हैं ठीक है तो देखिए यहाँ पर आपके पास जो topic है it is relative speed speed बच्चे क्या होता जैसे आप जानते कि velocity है यह एक vector quantity होती है तो velocity आपके पास एक vector quantity है इसके पास direction भी है इसके पास magnitude भी है यहाँ पर हम बात कर रहे हैं किस चीज की हम बात कर रहे हैं speed की speed क्या होता आपके पास what is speed magnitude of velocity ठीक है relative speed मतलब magnitude of relative velocity बहुत simple सी चीज है स्पीड के बारे में आप जानते थे उसके आगे word लग गया relative तो relative word भी हमने कहां से उठाया relative velocity से ही उठाया तो एक के respect पे दूसरे की velocity आपको पता है तो वहां से आप relative speed निकाल सकते है सिस magnitude ले लीजी तो जैसे यहां पर आपके पास देखेंगे आप द्यान से आपको दो गाड़ी देख रही है 20 और 10 एक चल रही है 20 km पर आर से एक चल रही है आपके पास 10 km पर आर से तो एक 20 km पर आर से चल रही है और 10 km पर आर से चल रही है तो इनके बीच की relative velocity क्या होगी क्या आप बता सकते हैं आप अराम से कर सकते हैं तो क्या से चलेगी ये दोनों अगर आप इसको देखेंगे तो कौन तेज चलता देखिए उपवाली गाड़ी तेज चल रही है क्यों क्यूंकि आपको दिया हुआ कि इसकी स्पीड कितनी है 20 ठीक है अब अगर हम इसकी moving in same direction velocity की direction पर आप note करिये yes और no क्या ये same direction में चल रही है देखो आप दियांसे जब भी आपके पास same direction में चलेगी तो ऐसा नहीं है कि ये दोनों arrows सिर्फ इस तरफ होने चाहिए ये दोनों arrows आपके पास इसके opposite भी हो सकते हैं ठीक है आपके पास direction ये भी हो सकती है आपके आपके पास direction ऐसी भी हो सकती है इट कैन भी opposite ऑल्सो बट ध्यान देने वाली बात क्या है कि दोनों ऑब्जेक्स जो चल रहे हैं उनकी direction एक तरफ है they are moving in same direction ठीक है अब इसके relative velocity क्या है आप निकाली relative velocity of 2 with respect to 1 अगर हम formula यूस करें तो क्या आएगा बच्छे it will be is equal to v2 vector minus v1 vector v2 vector कितना इसको 20 i cap कोई दिक्कत तो नहीं इसमें लिख सकते हैं आप लिख दिजिए इसको 20 i cap ठीक है minus 10 i cap कितना जाएगा बच्छे 10 i cap यानि कि इस गाड़ी को first वाली गाड़ी को इसको बोल रहे हम second इसको बोल ठीक है one or two आपके बास लिखा हूँ तो अगर आप first वाली गाड़ी से second वाली गाड़ी को देखते हैं तो यह जो आपको कितनी दिखाई चल से चलते हुए दिखाई दे रही है यह चलते हुए दिखाई दे रही है आपको 10 i caps 10 meter per second से आप इस condition को visualize करिए आप सोचे कि आप रोड पे जा आप अपनी कार में बैठे हैं आपको एक कार करती है ठीक है अब वो कार जो आपको ओटेक कर रही है आपको उसकी स्पीड चलती हुए कितनी दिखाई दे रही है आपको actual दिखाई दे रही है कि आपके कार में जिस कार में आप बैठे हो उसके respect में दिखाई दे रही है आपको दिखाई दे रही है आपके respect में जहां प आसपास observe करी है क्या मुझे यही दिखाई देता है actual से कम दिखाई देता ठीक है तो आप यहां पर देखिए कि हो क्या रहा है सेम डिरेक्शन में जब भी चल देखो कितना सा आगे पहुंच ग्राउंड से देखोगे तो कार आपके पास यहां से लेकर के यहां तक पहुंच यही थी ठीक है और दूसरे वाली कार आपके पास यहां से लेकर के माल लो यहां तक पहुंची क्योंकि यह भी तो चलेगी ना तो इसके रेस्प्रक्ट में देखो इसने कितना हार डिस्टेंस ट्रेवल कवर इंद सेम टाइं यह मीनिंग है इस चीज का रिलेटिव मतलब नहीं है क्योंकि actually मुझे क्या चाहिएगा बाग में इस पीड चाहिए ठीक है तो विलॉस्टी आफ टू रिस्प्रक्ट वन इक्वल टू इक्वल टू माया सब्सक्राइब किसी के भी रिस्प्रक्ट पर निकालना चाहिए आप निकाल सकते हैं यहां पर हमने किसके है तू के विलॉस्टी वन के रिस्पैक् Any कैस्व हमने किया है इस क्लेकूलेशन को आप करें इस के इस क्लेकूलेशन को अगर आप करें pores निकाली विलॉस्टी ऑफ अगर आप निकालेंगे तो क्या आएगा बताइए बोलो क्या लिखो इसको V1 minus V2 फार्मला सामने लिखा हुआ है यानि कि 10 I cap minus 20 I cap is equal to minus 10 I cap yes or no velocity आगे minus 10 I cap relative speed क्या रहेगा आप यह बताइए आपके पास magnitude of relative velocity magnitude कितना है मेरे पास magnitude है मेरे पास 10 यानि कि दिखाई तो 10 से ही देगी लेकिन यह minus sign क्या बता रहा है बताइए कि अगर car number 1 को car number 2 इस direction में चलती हुई दिखाई दे रही है positive में तो car number 2 को car number 1 किस तरफ चलती हुई दिखाई देगी क्या opposite में आप इसको visualize करिए देखिए सुची कि car number 2 के frame में क्या car number 1 पीछे चली गई है इस point पे अगर आप देखोगे तो दोनों सेम जगे पे हैं they are at same place अगर आप final condition पे देखोगे तो 2 के respect में first वाली car कही पीछे रह गई है तो इसको क्या लग रहा है इसको लग रहा है कि car भाई पीछे जा रही है जो slow चल रहा है आपको लगेगा ये पीछे जा रही ठीक है actually ये जो चीज़े हैं आप day to day life में observe कर सकते हैं ठीक है ऐसा actually हमाई साथ होता है आपके साथ भी शायद हुआ होगा कि कई बार आप जैसे train में travel कर रहे है माल दीजिए कि train जो है ना आपके पास कही रिस्ट्रेशन है उसके आउटर पर train रुकी आपके पास में parallel track पर एक train आके और रोके अब होता क्या है कई बार कि कौन सी train पहले चलेगी आपको पता नहीं ठीक है कौन सी train पहले चलेगी आपको पता नहीं है माल लोग कि आपके पास वाली train चल पड़ी है कई बार हमें लगता है कि हम चल रहे हैं हमें कैसे पता चलता है कि हम नहीं चल रहे हम देखते हैं इस तरफ खिड़की से बाहर या प्लैटफॉर्म तो वहीं है या बाहर जो आपके पास पेड़ वगेरा है वो तो वहीं के वहीं है तो हमें पता पडलता है अच्छा हूँ हम नहीं चल रहे है यह चल रही है तो एक इल्यूजन क्रियेट होता है अब इस दोनों केस में कॉमन क्या है इस वाले केस पर स्पीड 10 आया और इस वाले केस पर स्पीड आपके पास 10 आया इस स्पीड में कोई फरक नहीं है इस वाले केस ए ओनली दा अन डाइगनिट्यूज ठीक है और इस केस को हम कैसे समझ सब्सक्राइब लिखते हैं कि for same direction यहां पर जो भी लिखा बच्चे इसको रब कर देते हैं एक बार ठीक है for same direction we can write same direction का मतलब जैसा मैंने अपर arrow बना के दिखा रहे था आपको या तो दोनों इस तरफ या दोनों इस तरफ ठीक है for same direction you can write V relative is equal to velocity of 1 with respect to 2 का magnitude equal to velocity of 2 with respect to 1 का magnitude equal to V2 minus V1 यहां पर मैंने V2 minus V1 क्यों लिखा क्या आप बता सकते board पर देखी बच्चे द्यान से उपर क्या लिखा है मैंने यहां पर मैंने लिखा है कि V2 की value V1 से ज़्यादा है तो बड़ी वाली velocity में से छोटी वाली velocity को घटा दीजिए simple क्या सीखा पाने जब भी आपको relative speed निकालनी है तो बड़ी वाली velocity से छोटी वाली speed को घटा दीजिए या बड़ी speed से छोटी speed को घटा दीजिए आपको मिल जाएगे relative speed ठीक है चली आगे बढ़े तो यह आपके पास हुई same direction की बात आपको समझ में आया किस तरह से गाड़ी track पर चल रही है दोनों parallel track ठीक है आगे बढ़े यहाँ पर आपके पास क्या है magnitude of relative velocity कौन सा case है अब आप देखके बताओ same direction है कि opposite direction बताइए it is opposite direction देखिए द्यान से देखिए आप arrow बताओ आपको कि एक गाड़ी positive direction में चल रही है और एक गाड़ी आपके पास negative direction में चल रही है अब आप बताइए क्या होगा इस गाड़ी में बैठे हुए driver को इस गाड़ी की speed जादा लगेगी 10 से कि कम लगेगी मैं यह नहीं कह रहा हूँ आप equation लगाईए आप उस basic observation को याद करीज़ा आप सड़क पर चलते हैं और कोई गाड़ी आपके सामने से आ रहे है बस टक्कर हुई नहीं बच गए है ठीक है यह तो फिर भी ठीक है कि parallel track पर चल रहे हैं मालो की parallel track नहीं है एक ही सड़क पर आप भी चलेगा है सामने से भी आगए गाड़ी अब बताओ वो गाड़ी आपको तेज आते हुए लगेगी कि धीरे आते हुए लगेगी opposite direction का के सही है बदाई बिलकुर सही बात वो गाड़ी आपको तेज आते हुए लगती है तब ख्रॉस करी क्या नहीं कब ख्रॉस करी देखिए गाप में हिस चीज़ को देखिए आप कर दों ने मिलकरके डिस्टेंस को कवर किया है तो यानि कि दोनों का speed एड़ अफ होना चाहिए तो हमें काम करते है पहले हम लिखते है, velocity of 2 इसको पहले लिखते है, 20i cap vector के साथ लिखे इसको लिखते है 10 minus i cap, क्या कोई तक लीव इसमें बहुत simple सी चीज, ठीक है 20i cap and minus 10i cap आपने लिखा, अब आप द्यान से देखिए कि हम ये जो case पढ़ रहे है velocity of 2 with respect to 1, कितना आएगा बच्चे, velocity of 2 minus velocity of 1, 20i cap minus 10 of minus i cap equal to 30i cap यानि कि मैं first car के respect में second की velocity अगर निकाल रहा हूँ, तो it will be equal to 30i cap 30 से चलती हुई लग रही है अब बताओ, ये 30 कैसे आया अगर मुझे equation नहीं आती, मुझे 30 बताना है, बताओ कैसे आया, क्या इन दोनों velocities को, जो magnitude है, 20 and 10 को क्या add करके आएगा यानि कि जब गाड़ी opposite direction में आ रही हो, तो दोनों की speed add होके आप relative speed निकाल सकते है ठीक है, तो ये आपके पास case है opposite direction का, और velocity of 2 with respect to 1 आपने निकाल लिया, ठीक है अगला point के आएगा बच्चे आपके पास velocity of 1 with respect to 2 आप निकालेंगे तो just minus sign का difference आएगा, minus 30 i cap, magnitude same आएगा, ठीक है जैसा पहले slide में आ रहा था for opposite direction, what is meant by opposite direction, बताइए, opposite direction का बतलब दोनों की velocity, या तो इस तरीके से या फिर इस तरीके से, देखिए आप द्यान से सही है, ठीक है, चलिए तो यहाँ पे आपके पास दोनों की velocity आपने दिखा दी तो relative velocity आपके पास, speed क्या आगे आपके पास बच्चे, v2 plus v1 simple, add कर दीजे, ठीक है क्या कर देगे, v2 plus v1 तो आप इन दो slide के बात, अपने आप से एक सवाल पुछे, कि कभी भी आप से कोई ये बात पुछे कि दो गाड़ी opposite direction में आ रही है, दो bodies opposite direction में आ रही है, दो particles opposite direction में आ रहे हैं, उनके बीच की relative speed क्या होगी, क्या आप बता सकते हो, चलिए, एक quick questions का round करते हैं, आपर, वो ये कि माल लीजिए, कि एक गाड़ी दर से आदी 10 से, एक गाड़ी दर से 10 से what will be the relative speed, बताइए कितना होगा, 20 एक गाड़ी जारी दर 10 से एक और जारी दर से, same direction में what will be the relative speed 0, same है ना तो जहाँ same होता है, वहाँ पर कुछ दिखाई नहीं देता है, एक और पूछ लेता है आपसे quick सवाल, कि एक गाड़ी चल रही है इस तरफ, 30 से और दूसरी गाड़ी भी चल रही है इस तरफ, 10 से what is relative speed, 30 and 10, क्या करेंगे subtract करेंगे, कि add करेंगे, 30 minus 10, equal to 20 क्या आप फटाफट से ये कर सकते हैं तो ये हम क्यों इन सब चीजों की बात कर रहे हैं, एतनी छोटी छोटी चीजों की बात क्यों कर रहे हैं because actually क्या होता है कि जब भी हमारे पास कोई बड़ा सवाल आता है या कोई भी एक अच्छा question आता है तो ये सब उस question के छोटे-छोटे parts जो हम यहाँ पे सीख रहे हैं ठीक है? और यह आपको realize होगा जैसे जैसे आप इस वीडियो में आगे बढ़ेंगे चलिए, next slide पर चलता है तो next slide पर अगर हम बात करें तो क्या आता है बच्छे देखिए यहाँ पे आपके पास एक question है question क्या है car is moving with velocity 72 km per hour and a bike is moving with speed 50 km per hour इसको आप एक काम कर लीजिए meter per second को km per hour कर लीजिए ताकि units same हो जाएं तो एक चल रही है 72 km per hour से और एक चल रही है आपके पास 50 km per hour तो तो एक चल रही है आपके पास 50 km per hour then find out the speed of car with respect to bike if they move in opposite and same direction more simple तो क्या situation है हमारे पास car है और हमारे पास bike यह कित्रे से चल रही है 72 km per hour से in same और यह चल रही है आपके पास 50 km per hour what is the relative speed क्या आप सीधा answer दे सकते हो बिलकुल दे सकते हो कितना आएगा बताएए फड़ा फड़ से बताएए same direction है तो 72 minus 50 की 72 plus 50 बताएए it will be 72 minus 50 यानि की आपके पास 22 km per hour चीक है इस चीज को correct कर लिजेगा it is km per hour लिखा मैंने इसको meter per second में calculate नहीं कर रहा चीक है आई बास समझ में अगर आप इसमें और बात करेंगे opposite direction की अब क्या होगा यह चल रहा है 72 km per hour से और यह चल रहा है आपके पास 50 km per hour से वाला क्या होगा आप क्या आना चाहिए बताएए 72 plus 50 की 72 minus 50 yes it will be 72 plus 50 कितना हो जाएगा 122 km per hour अब सोचो जब टक्कर होती है तो नुकसान जादा क्यों होता है क्योंकि आप कम से चल रहा है उससे मतलब नहीं है सामने वाला कितनी स्पीट से आ रहा है उससे भी मतलब दोनों चीजों से मतलब होता है क्योंकि जब टक्कर होती है तो वो relative speed से होती है आमने सामने जब टक्कर है और किसी भी दो body switch में टकर होती है, तो relative speeds होती है, तो इस चीज को हम ध्यान लखे, बहुत सिंपल सा question था यह, तो formula used कौन सा आया, पहले वाले में V2 minus V1, और दूसरे वाले में आपके पास V2 plus V1, ठीक है, simple, बहुत सिंपल सी चीज है, समझ में आईए बच्चे अपने को, ठीक है, तो questions के relative motion में हमारे पास, actually, हम motion के जो questions, relative motion के questions को, इसको दो part में divide कर रहे है, कितने part में divide कर रहे हैं, यह आप है, दो part में, ठीक है, वो दो part क्या है, बच्चे समझते हैं, देखिए, तो acceleration से हम इसको divide कर रहे है, पहला case है मेरे पास कि, दो bodies के बीच का relative acceleration अगर 0 हो जाए मतलब दो bodies के बीच में आपके पास relative acceleration हो गया 0 और दूसरा वाला हो गया आपके पास relative acceleration constant ठीक है इन दो parts से हमने इसको divide कर दिया अब अगर आप एक चीज़ पर ध्यान देजिए यह आपने equations of motion पड़ी है equations of motion तीन है हमारे पास कौन-कौन सी है क्या बच्चे आपको याद है बताएए V equal to U plus 80 है या नहीं है बताएए V equal to U plus 80 याद है आपको चार variables से इसमे vector equations हो यह सारी दूसरी equation displacement की S equal to U T plus half 80 square क्या यह भी एक vector equation है sine के साथ values put करनी होती है आपको और तीसरी V square equal to U square plus 2 AS यह भी रख्टर equation है हर equation में चार variables होते हैं अब यह जो आपके पास V, U और A है इस V, U और A को आप जब पहले कर रहे थे तो body की velocity body की initial velocity, final velocity acceleration, displacement, सब body का था अब मैं आपसे यह कह रहा हूँ कि अगर यहाँ पे किसी भी इस equation को आपको relative में use करना है तो आप कैसे use करेंगे आप use करेंगे इन सभी variables को आप convert कर दीजी relative variables किसमें convert कर दीजी बच्चे relative variables ठीक है तो V, U, A और S, time पे बोला क्यों नहीं मा रहा है time सब के लिए same रहा है ठीक है, आपने घड़ी पहन रखी है आपके दोस्तने घड़ी पहन रखी है अगर दोनों की घड़ी सही चल रही है तो अगर आपने कुछ motion किया है और आपके घड़ी में 15 second बीते हैं तो आपके friend की घड़ी में भी 15 second बीते होंगे और time में इसमें अगरा कुछ नहीं पढ़ना अपने को इसमें ठीक है ठीक है, हम special theory of relativity discuss नहीं कर रहे है यहां पर हम simple अपने relative motion की बात कर रहे है जहां पर हम time का relative relation की बात नहीं कर रहे है ठीक है, चलिए तो यहां पर आपके पास V बराबर U plus AT S equal to UT plus half AT square and V square equal to U square plus 2S इसको आप लगा सकते हैं यहां पर ठीक है, चोड़ देखिए आपके पास पहले इसको अपने बाब में सबस्तर बटा पहले इसको देखे रियान से क्या यही equations आपके पास यहां आ गई है देखे रियान से सब equations वही है क्या change आए आपके पास कि यह आपके पास a relative देखे रियान से हर variable relative हो चुका है अच्छा यहां पर आपके पास क्या लिखा बचे चीज को देखे रियान से it is relative acceleration अगर 0 अगर इन सभी equation में मैं relative acceleration अगर 0 कर दूँ आप जहां से देखिए अगर acceleration relative आप 0 कर दे मालों कि मैंने इसको 0 किया तो क्या मिला मुझे V और U बराबर V और U बराबर का मतलब कि body के बीच की relative velocity जो initial है वही relative velocity दो body के बीच में final है relative velocity कभी change नहीं हो रही है क्योंकि इन दोनों body के बीच का relative acceleration 0 है क्या 0 है relative acceleration इसलिए दो body के बीच में relative velocity चेंज नहीं हो रही है अगले point को समझते है यह कहां से आया S equal to V relative into time इसको देखिया S relative equal to V relative into time यहीं से आया है जब आप इसमें A को 0 put कर दे Again A relative equal to 0 put किया displacement equal to velocity into time आई बस समझ में तो जब भी आप questions solve करेंगे दो bodies के बीच में जहां पर दो bodies के बीच में कोई relative motion नहीं हो रहा है तो वहां पर जो आप questions solve करेंगे आप इस equation का use कर सकते हैं बहुत अराम से आपके question solve होंगे तो दो part में divide कर दिया है अब इस part 2 वाले वीडियो में हम इस जहां पर आपके पास relative acceleration between the two bodies इस zero है उसके questions की practice करेंगे और इसके questions की practice हम part 3 में करेंगे तो शुरू करते हैं बात करें questions की बच्चे चलिए start करें पका ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं तो next problems when relative acceleration is not present दो bodies की बीच में जब कोई relative acceleration नहीं है तो हमने क्या सीखा बताईए acceleration relative अगर zero है तो दो bodies के बीच में relative velocity will become constant और relative velocity अगर constant हो गई तो हमें क्या equation use करने है बच्चे displacement is equal to v relative into time yes or no ठीक है इस equation का use करते हुए questions को solve करेंगे चलिए बढ़ते हैं तो यहाँ पे आपके पास बच्चे क्या question है question यह है a train of length 500 meter is moving with speed 15 meter per second along east train चल रही है आपके पास 15 meter per second से east के आलो and a bird is moving just above the train with speed 10 meter per second in opposite direction bird जो है वो opposite direction में चल रही है कितनी speed से बच्चे 10 meter per second से ठीक है आप से क्या पूछा गया है find out the time taken by bird to cross the train यह bird train को cross करने में कितना time लगाए की ठीक है क्या situation है उसको पहले visualize कर लेता है देखे बच्चे train है आपके पास train चल रही है कितनी speed से आपके पास 15 meter per second से bird चल रहा है आपके पास 10 meter per second से अपों से direction है ठीक है तो जब यह एक दूसरे क्रॉस करेंगे यहाँ पर आपके पास speed है 15 meter per second यह है आपके पास 10 meter per second तो पहला सवाल मेरा आपसे यह है solve करने से पहले क्या आपको इन दोनों के बीच की relative speed निकालनी आती है कि नहीं आती है अब क्या हमें आती है अभी हमने सीखा बिलकुल सीखा ठीक है अब train की length आपको दे रखी है 500 meter और bird इसको cross करेंगे चो समझते हैं बच्चे cross करने का meaning क्या होता ठीक है अब यही चीज़ हमें visualize नहीं हो पाती है इसको हम यहाँ पर देखते हैं कि cross करने का meaning क्या है समझ यह चीज़ को देखे हमने माना है बच्चे train को observer अब train अगर observer माल ली जाए तो क्या observer खुद के लिए कभी move करता है नहीं करता है यानि कि हम train को क्या कर लेंगे rest पर माल लेंगे और train के respect में सिर्फ और सिर्फ कौन चलेगा train के respect में चलेगी सिर्फ bird ठीक है तो कितनी स्पीड से चलेगी 25 मीटर से चलेगी चलेगी चलिए आगे देखते हैं तो what is mean by crossing कैसे हम crossing time निकाल सकते है train rest पर आगे क्योंकि train को अमने observer माल लिया ठीक है अब जब bird train को cross करेगी तो bird को train के इस end से इस end तक चलना है लो एक कितनी स्पीड से 25 मीटर पर सेकर ठीक है तो 25 मीटर पर सेकर अगर आप चल रहे है तो बट को fly मीटर पर से पस स्थीड आप पताईयोगे क्या आप टाइम निकाल सकते हैं बोले निकाल सकते हैं जय क्योंकि निकॉस सो मीटर इसको चलना है कितनी स्पीड से 25 की 25 मीटर पर सेकंड की स्पीड से क्या आप टाइम निकाल सकते हैं बिलकुल निकाल सकते हैं आपके पास फार्मला था कित आ जाएगा बैटा यानि कि 20 सेकंड यू विल गेट आंसर ठीक है बहुत सिंपल सा सवाल है क्या आपको इस चीज विजुलाइज हुई है कि वाट इस एक्चुली मीनट बाए क्रॉस इंपॉर्टन यह है ठीके सवाल का आंसर आ गया कोई दिक्कत नहीं सवाल का आंसर तो सवाल को दौबारा बना लेंगें कोई बड़ी बात नहीं की लेंग्ट चेंज कर दो दो की विलॉसिटी चेंज कर दो नया सवाल बन जाएगा but crossing का meaning क्या है कि आपको समझ में आई बात yes very good चलिए आगे बढ़ते है next question पे देखे पावला लगा दिया answer आगे two trains of same length अब इस question में थोड़ा सा जो है पिछले question से थोड़ा सा change किया पहले आपके पास जो question था उसमें train की length तो थी but bird को क्या हम एक point object की तरह मान सकते थे और हमने point object माना भी सही इस train के respect में bird की size कुछ matter ही नहीं करती न लेकिन अब क्या दोनो objects की length consider करनी पड़े क्योंकि आपने दो train ले ली और दोनों की length यहाँ पर आपको दे रखी है टिपने कितने से चल रही है एक चल रही है 12 meter per second एक चल रही है 30 meter per second on parallel track find out the time of crossing if they move in same direction पहला सवाल है यह दूसरा रहेगा हमारा वही opposite direction ठीक है तो जब दो objects की आपको length दी जाए तो हम crossing time कैसे निकालें इस चीज को हम लोग समझ लेते हैं ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं क्या हो रहा है इस चीज को समझे एक train चल रही है 30 meter per second से एक चल रही है 12 meter per second इस समय पे एक का end point और एक का start point एक जगे पे है कैसा दिखता है crossing real life में उसको देखते हैं पहले तो real life में आपको crossing कुछ इस तरह के दिखाई देगी बट इससे सवाल सौल नहीं हो तो मुझे समझना पड़ेगा what is actually meant by crossing तो सबसे पहले यहाँ पे सवाल जो है आपके पास same direction का है तो same direction में what will be the relative speed क्या आप निकाल चुके हैं अभी तक 1 की speed 13 दे रखी है 1 की speed आपको 12 meter per second दे रखी है what is relative speed relative speed is 13 minus 12 ठीक है चलिए आगे बढ़ें तो crossing कैसी दिखती है या how to solve the question तो हमें एक को observer मागना पड़ेगा एक train को rest पे लेके आना पड़ेगा और उसका relative हम दूसरे को चलाएगे तो एक relative दूसरी train चलेगी तो what is mean by crossing देखिए इसको हम दो observer मागना लिया बी वाली को बी के relative ए चल रही है कितने से एक की speed दे रखी 12 एक की दे रखी 13 तो इसकी 12 थी इसकी 13 थी और relative speed कितनी आगे relative speed आगे आगे आपके पास दोनों को minus किया 1 meter per second ठीक है चलिए अब आगे बढ़ तक तो कैसे ये दूसरे को cross कर दी है समझे इसको अपने यहां से रख कर देते हैं ठीक है जो अपने डेटा लेखा इसको रख कर देते हैं और vb minus va की जो value है आपके पास it is equal to 1 meter per second ठीक है अब आप द्यान से देखिए crossing कैसी दिखाई देती है देखिए ये train चली क्या ये train इस नीचे वाली train को जब ये train इस train से पूरा आगे निकल जाएगा अब आप मुझे ये बताइए कि ये train actually चली कितना है 75 meter ये इसकी length और 75 meter ये ये length तो इस train का जो starting point है जो पहले इस जगे पे था वो यहां से कितना आगे चल चुका है ये चल चुका है 75 plus 75 is equal to 150 meter और कितनी relative speed से 1 meter per second से तो बच्चे कितना time निकलेगा क्या हम बहुत आराम से निकाल सकते हैं समझ में आया आपको कि जब आपके पास 2 objects है दोनों का आपको crossing time निकालना है और दोनों की length अगर आपको दी हुई है तो crossing दिखती कैसी है बात समझ में आई आपके पास 150 seconds कोई बड़ी बात नहीं है इसको solve करना क्या चीज़े visualize हो रही है बच्चे अपने को बोलेगी ठीक है तो यह आगे आपके पास 150 seconds formula used यही बात ठीक है एक और इसका वही opposite direction तो opposite में आपके पास train थी इस case पर relative speed कितनी आईगी फटा फट से बताईए इसमें अब time race नहीं करना यह बात हम पहले सीख चुके ठीक है कितना आएगा एक की speed 13 एक का 12 opposite direction में है 13 plus 12 क्या relative speed आपके पास 25 meter per second आ जाएगी और crossing दिखती आपके पास कुछ ऐसी है अब इससे कैसे समय निकाले एक को रोकना पड़ेगा ठीक है तो हमने क्या बोला एक train को observer बना दीजी ठीक है एक train को observer बनाया मालो इसको बना दिया तो क्या यह train हमारे पास rest पे आगई बिल्कुल rest पे आगई अब crossing का मतलब देखे आप ध्यान से va plus vb आप निकाल लेंगे crossing का मतलब आपके पास वही फिर से की पूरा length आपको cover करेंगे अब पूरा length जब आप cover करेंगे तो वही आज आएगा 75 plus 75 is equal to कितना 150 meter लेकिन इस बाट जो आपके पास relative speed है वह आएगी बच्चे 12 plus 13 is equal to 25 meter per second तो 150 meter चलना है s relative is equal to v relative into time कितना time लगा बताइए इस बार आपको लगेगा समय 6 seconds यस और नो चेक करिए बटा फटा फट से क्या चीजें solve करने के साथ साथ आपको visualize भी हो रही है यह important है ठीक है क्या आपको चीजें समझ में आरी बच्चे बिलकुल चलिए बहुत बढ़ी है आगे बढ़ते देखे तो यहाँ पे यही formula पास एक और question देख लेते हैं a man is traveling on his bike with speed 10 km per hour he crosses a train of length 200 meter in 9 seconds train की length दी हुई है bike की length अब आप यह मुझे बताइए क्या हमें bike की length को consider करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए जब हम उसको train से compare कर रहे हैं बताइए just a common question है आपसे common sense का question है कि जब हम train की length को आपको सवाल में दे चुके हैं और सवाल में bike की length दी नहीं है तो क्या हम इसको consider करें obviously जरूत नहीं है क्योंकि train आपके पास काफी अच्छी खासी length की होती है bike की length इसके respect में negligible है इसलिए यह data यहाँ पर दिया हुआ नहीं है ठीक है तो क्या यह सवाल आपके पास कुछ वैसी situation नहीं हो गई bird और train crossing वाली ठीक है लेकिन actually क्या है कि वहाँ पर आपसे time पूछा था यहाँ पर time दिया हुआ है और time दे करके आपसे एक train एक object या आप कैसे train की आपको velocity पूछ ली गई ठीक है चलिए solve करते हैं कैसे solve करेंगे देखें बच्चे तो यहाँ पर आपके पास opposite direction में है तो इनके बीच की बच्चे relative speed क्या होगी it will be v plus 10 होगा या नहीं होगा बताइए तो v plus 10 आपकी speed है train के length कितनी बच्चे 200 meter 200 meter चलने में कितना समय लग रहा है यहाँ पर 9 seconds ठीक है तो formula use कौन सा s relative equal to v relative into time क्योंकि दोनों objects के velocity आपके पास constant है यहाँ पर दोनों का acceleration नहीं है relative acceleration आपके पास 0 है तो हम use करेंगे s relative equal to v relative into time यूज कर सकते हैं चले देखें तो क्या हो गया cross किया आपने cross करने में आपके पास data है speed relative speed v plus 10 है length है train की 200 meter तो 200 meter की आपके पास length है तो यहाँ पर formula को थोड़ा सा modify कर दिया है आपकी सुमिधा के लिए क्या है कि sum of length of both the bodies देखें as relative हम कैसे निकाले अगर आपको कभी तकलीफ हो ठीक है तो it is actually equal to 200 meter train की length है bike की length मुझे consider करनी नहीं है plus 0 plus distance between them अगर given है तो इस सवाल में ध्यान से देखिए क्या bike और train के बीच का distance given है distance given नहीं है तो मैं क्या मानूंगा कि train और bike का intersection start हो चुका है and अब यह cross कर रही है आपसे इसकी बात करीगे मानलों आपको बोल दिया जाए कि train और bike में initial distance 1000 meter है तो क्या उस 1000 meter को चलने के लिए भी time calculate करना पड़ेगा तो s relative में वह भी count होगा अब इस वाले question में आपको नहीं दिया है तो I will write it as 0 तो कितना आ गया s relative वही 200 meter 200 meter चलना है बच्चे वी प्लस 10 से तो s relative equal to v relative into time हमारे पास formula है तो s relative is 200 v relative is v plus 10 into 9 क्या इसको solve करके हम बहुत आराम से velocity निकाल सकते बस velocity बच्चे यह ध्यान रखिएगा कि जैसे यह time kilometer per hour है यह आपके पास meter है और यह आपके पास second है ठीक है तो 10 km per hour को solve करने से पहले meter per second में convert कर लीजेगा ठीक है ताकि आपका answer सही आए नहीं तो answer जो है फिर वो गलत आएगा तो इस चीज़ का हम लोग ग्यान रखिए units का आपके पास 10 km per hour है पहले meter per second में convert कर लेए क्योंकि बाकी data आपको meter और second में दिया हुआ ठीक है कर लेंगे solve ठीक है तो यहाँ पर इस formula को बिटा लिख लीजिए ताकि आप जब भी s relative निकालें तो आपको बहुत ज़ाद तकलीव ना हो sum of length of both the bodies plus distance between them अगर दिया हुआ है तो ठीक है चलिए एक और question करते है इसी basis पर क्या दिया है इस बार two trains of same length अब क्या हो गया बताईए दोनों objects की length आपको दे दी गई है एक चल रही है आपके पास 15 meter per second से and तो बच्छे एक चीज़ करेगा इस पर यहाँ पर same को काट पीज़े एक की length 200 meter है एक की 300 meter है जब अलग अलगे तो same कहां से होगा ठीक है तो same को अपन काट देते हैं एक की length हो जाएगी 200 meter एक की हो जाएगी 300 meter speed आपको दे रखिए 15 meter per second 35 meter per second और इनके बीच का initial separation भी दिया गया है question में एक छोटा सा modification पिछले सवाल से पहले अभी तक जितने question आपने crossing वाले किये दो objects की बीच में initial distance नहीं था तो हम क्या मान रहे थे कि just crossing start हो चुकी है लेकिन अब initial distance given है तो हम इसको count करेंगे ठीक है तो यहां पे आपके पास क्या आगे बच्छे पंजरा मीटर पर सेकंड 35 मीटर पर सेकंड डिलेटिव स्पीड निकाल चुकी है अब अभी तक नहीं निकाली अपोज डिरेक्शन में नहीं निकाली तो फटा फट निकालो डाइगराम अभी आ जाएगा आपके सामने ठीक है पचास आएगा answer निकाल के देखो फटा फट से ठीक है तो find out the time of crossing if they move in opposite direction तो यहां पे इनके बीच का distance भी गीवन है train की length भी ले नहीं है distance किता दिया आपच्छे 100 मीटर ठीक है train वापीश लेके आते हैं यह कितना है एक की length दे रखी आपको 200 मीटर एक की length दे रखी आपको 300 मीटर अब आप बताओ what is as relative डाइगराम दे 300 प्लस 100 क्या 600 चलना है what is relative speed is equal to 15 plus 35 is equal to 50 meter per second yes or no देख करके बताइए क्या 50 meter per second relative speed है आपके पास ठीक है तो यह train चली गई 600 मीटर चली formula आपने लिखा था वी ए प्लस वी वह लिखा उपर आपके पास calculation पहले ही कर चुके हम लो ठीक है तो sum of length of both bodies अच्छे से लिखके देखत distance में plus distance between them if given yes it is given to us ठीक है formula क्या लगेगा time निकालने के लिए as relative equal to relative into time तो 600 is equal to 50 into t क्या इस बार सभी data meter per second में है कुछ kilometer per hour में तो नहीं है अगर है तो solve करने से पहले convert कर लेंगे ठीक है किता आ जाएगा बच्छे t 60 by 5 is equal to 12 seconds क्या सवाल असान हो गया बोलिया ठीक है चले बड़े आगे फिर two particles a and b are moving in same direction यहाँ पर ध्यान दीजेगा पिछले वाले सवाल में train था यहाँ पी क्या है particle अब particle दिया है तो इनकी length को क्या हम zero माल के चलेंगे and a की speed आपके पास 40 meter per second a की speed 10 meter per second initially a is 90 meter behind b find out the time after which a overtakes b तो क्या case है बच्चे आप इसको चिसको दियान से देखिए कि दो particle है ठीक है और a और b a आपके पास b से पीछे है और b आगे है b कितने से चल रहा है बच्चे 10 meter per second से a कितने से चल रहा है आपके पास 40 meter per second से ठीक है तो यहाँ पे आपके पास length of sum of length of two bodies क्या particle है तो यह zero हो जाएगा अब सिर्फ यह बचेगा ठीक है तो हमने हर तरह का सवाल किया जहां पर sum of length of bodies है यह नहीं है तो 90 meter आपके पास यह separation है क्या आप relative speed निकाल सकते हो बच्चे एक की 10 है एक की 40 है निकाल सकते हो बहुत अराम से 40 minus 10 yes or no कितना आएगा बच्चे 30 आजाएगा ठीक है निकाल के देखो अब इस relative speed से कितना distance travel करना है मुझे 90 meter का distance travel करना ठीक है तो 90 meter का distance travel करेंगे formula use as relative equal to relative into time क्या आजाएगा बच्चे 3 second लगे ठीक है बड़े आगे चले एक और सवाल 2 car A and B moving in opposite direction with speed 10 meter per second and 15 meter per second respectively दोनों car की speed दे रखी है आपको if initial separation between both cars is 100 meter then find out the time after which both cars will meet ठीक है opposite direction में चल रही है what is the relative speed आप इस सवाल को बिना pen उठाय कर सकते हैं क्या है relative speed बताइए कितनी है 10 plus 15 25 add क्यों किया क्योंकि opposite direction वाला case है ठीक है दोनों की बीच का separation कितना है बच्चे आपके पास separation है आपके पास 100 meter ठीक है separation 100 meter है 10 meter per second 15 meter per second इनकी speed दे रखी है तो relative speed 25 meter per second आ गई और क्या दोनों कार की आपको length given है और length given नहीं है तो हम उस पे ध्यान नहीं दे ठीक है given होगी तो क्यों करें जैसे train वाले case में आपको length दिया हुआ था ठीक है तो क्या answer आगया आपके पास answer आजाएगा वैसे इसका जो लोग solve कर चुके है अभी तक 100 by 25 is equal to 4 seconds ठीक है देखे बेटा तो यह वाला case हो गया opposite direction का length of two bodies 0 plus 100 meter ठीक है and formula दागा दीजिए s equal to v into t दोनो relative है variables s relative and v relative time आगया आपके पास चले अब आगे बढ़त problems based on relative motion under gravity ठीक है जब दो bodies gravity में हैं या free fall वाली case में हैं आपके पास तो वहाँ पे जो problems हैं उसको हम कैसे solve करें देखें तो क्या चीज यहाँ पर important है क्यों हम इसको a relative equal to zero वाले section में ही continue कर रहे हैं पहले motion under gravity की बात क्यों कर रहे हैं समझी देखें माल दीजी आपके पास दो bodies हैं एक को आपने उपर फेका एक को आपने नीचे फेका इस पर या दोनों को आपने उपर फेक दिया ठीक है दोनों को नीचे नहीं फेक सकते यह ground पर ही है ठीक है अब इसको आप उपर भी फेक सकते हैं इसको आप नीचे भी फेक सकते हैं कहीं ग्रेविटी है ना downward direction में इस ball का acceleration कितना होगा 10 meter per second square वो भी downward direction में ठीक है अब हुआ क्या ध्यान से देखिए जब आप motion under gravity की बात करते हैं तो यहाँ पे gravity किसी body में कोई भेदभाव नहीं कर रही है सब पे क्या same amount of acceleration लग रहा है 10 meter per second square 10 meter per second square तो क्या यहाँ पे relative acceleration 0 हो गया acceleration हो रहा है दोनों bodies का acceleration है तीन लगा दो के तीन का भी रहेगा लेकिन क्या acceleration की value same है और acceleration की value same होने की वज़े से जो दो bodies free fall में हैं उनके बीच का relative acceleration आपके पास 0 तो यह उसी category के सवाल होगे जो भी आप कर रहे हैं देखे पार्टिकल्स वाले देखे आप द्यान से तो यहाँ पे you relative माल लीजे कि एक की velocity आपके पास v1 है एक की velocity आपके पास v2 है यह same direction में भी हो सकती है ठीक है यह opposite direction में भी हो सकती है same direction में अगर यह bodies चल रही है क्या मुझे relative speed निकालनी आती है बिल्कुल आती है opposite direction में चल रही है क्या मुझे relative speed निकालनी आती है बिल्कुल आती है ठीक है तो यह relative मैं निकाल सकता हूँ बहुत आरांग से यह तो v1 minus v2 यह v1 plus v2 depending they are moving in same direction और opposite direction displacement relative दे रखा होगा इसके बीच का कि भई यह क्या है कब मिलेगी इस तरह के सवाल आपके सामने आ सकते हैं ठीक है अगला variable a relative यह really बहुत important है दोनों का acceleration 10 और direction भी same equal to 0 तो a relative अगर आपके पास 0 हो गया तो क्या यह वैसे ही सवाल हो गए कि जो दो particle चल रहे थे कुछ velocity से आपको दे दिया था कब मिलेंगे कब नहीं मिलेंगे क्या वही सवाल है तो जो आप अभी horizontal ने particles को fake रहे थे कुछ नहीं किया उन particles को vertical में आपको दिखा दिया गया है क्यों सेम है क्योंकि relative acceleration is still 0 ठीक है चले आगे बढ़ते है इस पर यही फार्मला आप यूज करेंगे कि relative acceleration आपके पास 0 है as relative equal to relative into time इसको लिख लीजेंगा ठीक है चले तो यहां पर आपके पास एक क्योशन है इसी भी बेस चोटा सा अब बाल इस फिटेट वर्टिकली अपपर सम ग्राउंड विद स्पीड 100 मीटर पर सेके एक बाल को ग्राउंड से उपपर फेका गया है अनादर बाल इस ड्रॉप साइमल्टेनियसली फ्रम हाइट 500 मीटर जिस बॉल को ड्रॉप किया है बच्चे उसकी इनिशल विलास्टी क्या होगी बताइए जीरो दोनों की बीच का सेपरिशन कितना बच्चे आपके पास 500 मीटर और पाइंड आउट टाइम वेंडे क्रॉस इच अगर आप से टाइम की बात नहीं भी करी हुटी तो भी मैं आपसे कहूंगा कि आप सबसे पहले टाइम निका लिए क्योंकि जो टाइम है वो दोनों बॉल्स के लिए सेम रहेगा किन दोनों के लिए आप इसको पहंगे देख लिजे जो दो बॉलникомा को ये बॉल चलेगी और ये बॉल चलेगे उसका सम आपको दे रखा है 500 मेटर चलेगी अलग-अलग लेकिन मैं एक बाग पे शौर हूँ कि अगर आपने साइमल्टेनियसली इसको रिलीज किया है और इसको विलॉस्टी दी है एक ही समय पे तो जितना समय के लिए आपके पास ये बॉल चली है क्या उतना ही समय के लिए ये बॉल भी चली है टाइम सेम है टाइम पे ध्यान देजिए अगर टाइम नहीं भी पूछा होता अगेन चले कि जब मिले थे तो बताओ ब्लू वाली बॉल की विलोस्टी क्या हुई थी वी बराबर यू प्लस एटी उसके लग लगा तो टाइम तो है ना आपके पास ब्लू वाली बॉल का डिस्प्रेस्मेंट किता था एस इकल्टी यू टी प्लस हाफ एटी स्कॉरर टाइम है आपके पास तो में चीज है आपको टाइम निकालना आना चाहिए कैसे निकालेंगे बच्चे क्या आप इनके रिलेटेव विलोस्टी बता सकते हैं अंड्रेट माइनस जीरो यह आगे आपके पास 500 मीटर लेकर विस्पीड आपके पास 100 आ गई टाइम पूछा है बताओ फटा फटाफर्स 500 इक्वल टू 100 इंटू टी क्या पास सकते आना चाहिए अपके पास टाइम ठीक है तो यहां पे इसको हमने एक्स्पेस्प्लीन किया है with the रेसपेक्ट-टू रै्ड बॉल के रिने क्या हो रहा है रैडड बोल के रेसपेक्ट में आपके पास कि यह वाली बॉल 100 मीटर पर सेकंड से नीचे आ रही होगी, जो आपके 100 मीटर पर सेकंड रिलेटिव स्पीड निकाली है, यह देखिए, एक रेस्ट पर आ गया, दूसरा चलता हो लगेगा, 100 मीटर पर सेकंड से, टकराएगी, कितना चलना है आपके पास? 500 मीटर, ठीक है, यू रिलेटिव आ गया, आपके पास? 100, एस रिलेटिव कितना आ गया बच्चे आपके पास? 500 मीटर, देखो, बॉल आ भी गई, ठीक है, 500 मीटर चल गई, क्या लगेगा आपके पास समय? 5 सेकंड, और यहाँ पे, अगर आप दियान से देखोगे, तो यह फर्मूला आपके लिए दुबार लिखके दिया गया है, क्यों? क्योंकि यह बिल्कुल वैसा ही केस है, टू पार्टिकल वाला, जहाँ पे दो पार्टिकल के बीच में, रिलेटिव एक्चलरेशन जीरो था, ठीक है, अब टाइम आगे, टाइम आपके पास 5 सेकेंड आगे, अब बात ही खतम होगी, अब मालो कि फॉर एक्जांपल इस पर नहीं लिखखा है, मैं आपसे बोलू, दिस्प्लेस्मेंट आफ ब्ल्व बॉल, वें ब्ल्व बॉल, वें ब्लॉ मतलब समय, क्या समय हम निकाल चुके हैं, 5 सेकेंड, किता दिस्प्लेस करी होगी, यू रिलेटिव, यू रिलेटिव लई जब नहीं है, आप इसको अलग से सॉल्ल कर रहे हैं, तो ब्लीव बॉल की निशल रोश्ट है कितनी बच्चे जीरो टाइम लगा पांस सेकेंड एक्सेलरेशन है आपके पास 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वाइर इन डाउनवर्ड डिरेक्शन इन्टू टी स्क्वाइर टी बतलबा के पास 5 कितना आ जाएगा ये 0 यानि कि ये बॉल चली है 125 और ये कितना चली है 500 मानस 125 सी 75 मीटर इस सब विरीबल्स आप निकाल सकते हो लेकिन सबसे पहले मुझे क्या निकालना है सबसे पहले निकालना है मुझे टाइम ठीक है चलिए बड़े आगे next question two stones A and B are projected simultaneously along the same line A is projected vertically upward from ground with speed 20 meter per second and B is projected vertically downward from height 40 meter with same speed, दोनों की speed same है find time after which both particles will collide, ठीक है, तो क्या condition है फटाफर से देखते बटा दो बॉल है आपके पास, दोनों की velocity आपके पास 20 meter per second, एक नीचे और एक उपर इनकी relative speed क्या होगी बताईए, फटा-फट से कौन सा case है, opposite direction वाला की same direction वाला yes, opposite कितना आएगा 40 meter per second आएगा, ठीक है 20 plus 20 equal to 40, ठीक है अब आप द्यान से देखिए, relative acceleration again zero, क्योंकि दोनों का acceleration g है ठीक, यह ball यहाँ पर आके मिली तो you relative, कितना आएगा बच्चे, बूलो 40 displacement relative, क्या दिए है tower की height आपको 40 meter, तो relative displacement इन दोनों के बीच का, it is 40 आप से क्या पूछा है, time पूछा है, तो a relative तो 0 आ गया, formula used s is equal to v into t यह बार-बार आपके लिए लिख रहे हैं क्यों, ताकि आप इसको भूले नहीं, some of length of both bodies, इन दोनों की length लेने की जरुद है क्या, जरुद नहीं है, क्यों नहीं है, particles है, पत्थर है, छोटे-छोटे, ठीके, distance between them, आपके पास 40 था, तो यह अपने s relative लिख दिया, ठीके, क्या समय लगेगा बच्चे, समय लगेगा आ 40 into t, time आजाएगा आपके पास 1 second, अब 1 second में कौन कितना चला, कितने से चल रहा है, क्या सब variables solve किये जा सकते हैं, बहुत आराम से, बिल्कुल किये जा सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है, ठीके, important factor क्या है, important factor है time, क्योंकि वो दोनों के लिए same है, ठीके, चलिए, एक और, a body is dropped from an aeroplane, which is moving horizontally with constant speed u, at some height, what will be the path of body, तो यह एक simple सा सवाल है, what will be the path of body, with respect to observer present, इसको कर लिए बटा, on ground, ठीके, and with respect to observer present inside the plane, तो दो फ्रेम से आप देख रहे हैं, दो observer के लिए ball का path कैसा होगा, क्या situation है, एक plane है, plane से आपने ball को drop किया, plane चल रहा है, आपके पास horizontal velocity u से, तो क्या plane में रखी हुई, हर object की velocity आपके पास same रहेगी, जो plane की है, तो अगर आप ball को drop कर देते हैं, तो क्या ball के पास भी velocity बच्चे u ही आएगी, आएगी की नहीं आएगी, बताएगी, ठीक है, u velocity आपके प होगा, मतलब आप यह मान के चलिए कि आपने इसको ऐसे u velocity से फेका है, किसी height से, क्या path होगा, कैसा motion करेगा यह, यह करेगा आपके पास projectile motion, ठीक है, तो projectile motion में body का जो path है, वो कैसा दिखना चाहिए, let us draw it, ठीक है, तो यह इस तरह का path body जो है, follow करेगी, parabolic path, ठीक है, अब क्योंकि दोनों की velocity आपके पास same है, कौन सी, horizontal, तो क्या दोनों के बीच में कोई horizontal relative motion होगा, क्या, नहीं होगा, क्योंकि relative motion वहीं नहीं होता, जहाँ पे चीजे same हो जाती है, ठीक है, चलिए, तो यहाँ पे आपके पास with respect to observer on ground, यह वाला path होगा, ground वाले observer के लिए, and with respect to observer present inside the plane, क्या path होगा हमारे पास, देखते हैं इस चीज़ को, inside the plane वाले के लिए, आपके पास, कोई horizontal में relative motion नहीं है, तो क्या ball हमेशा plane के exactly नीचे रहेगी, तो plane को क्या लग रहा है, कि जब plane यहाँ पर है, तो ball यहाँ है, it is just moving in vertically, downward direction with respect to observer present inside the plane, तो what will be the path of body, पहले वाले का होगा, parabolic path आएगा आपके पस, दिखा रखा आपको, और for the observer inside the plane, it will be a straight line, ठीक है, horizontal velocity same है, तो horizontal में relative motion दिखाई नहीं देख, ठीक है, चली, एक और simple सा सवाल करते हैं यहाँ पर, motion under gravity का, a train is moving horizontally with constant speed, train का compartment बना लिया अपन है, सस्ती वाली train है, चलेगा, ठीक है, a boy inside a train projects a stone vertically upward, इस आदमी ने पत्थर को उपर फेका, कैसे velocity दी, vertical velocity दी, in the vertical, उपर की तरफ इसमें velocity दिया, what will be the path of stone, अगेन दो observer के लिए, boy present on ground, and with respect to a boy inside a train, एक observer ground वाला, और एक observer आपके पास train वा, तो train की जो velocity है, क्या वही velocity इस आदमी की भी है, और इसके हाथ में जो पत्थर रखा होगा, क्या उसकी भी velocity सेम रहेगी, यानि की again horizontal direction में कोई relative motion नहीं होगा, ठीक है, तो सबकी velocity आपके पास horizontal सेम है, आपने इस ball को दो velocity दे दी, कैसे, ये इस आदमी ने दिया, जो अंदर खड़ा है, और ये जो velocity है horizontal वाली, ये किसकी वज़े से मिल रही है, train की वज़े से, अब किसी body को आप ऐसे और ऐसे दो velocity दे, y और x, क्यासा path होता है, पताब, पढ़ा बनने, बिलकुल पढ़ा है, projectile, motion, parabolic path, ठीक है, तो यानि की आपके पास ball का जो actual path होगा, that will be parabolic, क्यासा path होगा, parabolic, इसको देखते हैं बचे आपन, ठीक है, तो एक velocity train की हो जैसे, ये और ये same, एक velocity उपर की तरफ, जो इस लड़के ने ball को उपर की तरफ फेका, ठीक है, तो कैसा path होगा, ball का, parabolic path होगा, लेकिन, with respect to the person inside the train, क्या होगा, person की और ball की horizontal velocity same है, तो क्या होगा, कि जब ये इस ball को फेकता है, तो ये ball वापिस इसके हाथ में आके गिर जाएगी, क्यों, horizontal velocity दोनों की same है, तो जितना distance train cover करेगी, आपके पास horizontal direction में, उतना ही distance ball भी cover करेगी, उतना ही distance ये आदमी भी cover करेगा, तो अगर आपने swift ball को ऐसे उपर की तरफ फेका, और आप ऐसे करके बैठ जाओ, ball थोड़ी दिर बाद आपके हाथ में ही आके गिरेगी, if the train is moving with constant velocity, ठी relative acceleration हमारे पास नहीं है, crossing time वाले सवाल आपने किये, ठीक है, किस तरह का motion आपको दिखाई देगा, in different frames for projectile motion, ठीक है, अब next part में we will be going to cover the questions where there is relative acceleration involved between the two particles, दो particles के बीच में जहाँ पर relative acceleration है, उन questions को हम लोग कैसे solve करें, उसके लिए part 3 जरूर देगे,